नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां हम बात करते हैं फाइनेंस और इन्वेस्टमेंट्स की इंटरेस्टिंग दुनिया के बारे में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक और पावर स्टॉक जो आजकल काफी न्यूज में है, jp power यानी जयप्रकाश पावर वेंचर्स। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले थोड़ा बैकग्राउंड दी देते हैं। जयप्रकाश पावर वेंचर्स जयप्रकाश एसोसिएट्स का एक सब्सिडरी है जो मेनली पावर जनरेशन और सीमेंट प्रोडक्शन में डील करता है। ये company thermal power, hydro power और सीमेंट प्लांट्स ऑपरेट करती है। अगर हम स्टॉक परफॉर्मेंस की बात करें तो jp power का स्टॉक काफी वॉलेटाइल रहा है। कुछ हाइस और लोस देखने को मिले हैं। रीसेंट ट्रेंड्स को देखते हुए इस स्टॉक में एफआईआर से थोड़ी मूवमेंट देखी जा रही है। अब बात करते हैं रीसेंट अपडेट्स की। jp power ने कुछ सिग्निफिकेंट डेट रिस्ट्रक्चरिंग स्टेप्स लिए हैं और कुछ नए प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए हैं जो इन्वेस्टर्स को ऑप्टिमिस्टिक कर रहे हैं। कंपनी के रीसेंट एफर्ट्स उनके फाइनेंशियल हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, कंपनी ने अपने डेट को रिस्ट्रक्चर करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए हैं। ये एक पॉजिटिव साइन है, लेकिन हमेशा याद रखें, stockmarket में कोई भी इन्वेस्टमेंट रिस्क के साथ आता है। अब थोड़ा फाइनेंशियल एनालिसिस की बात करते हैं। काफी एक्सपर्ट्स का मानना है कि jp power का फ्यूचर लार्जली उनके डेट मैनेजमेंट और प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन पे डिपेंड करेगा। फाइनेंशियल रेशियोज और बैलेंस शीट को देखते हुए कुछ एक्सपर्ट्स कॉशियस है तो कुछ ऑप्टिमिस्टिक। एक्सपर्ट, jp power का फ्यूचर लार्जली उनके डेट रिस्ट्रक्चरिंग और मार्केट कंडीशंस पे डिपेंड करेगा। अगर कंपनी अपने नए प्रोजेक्ट्स को सक्सेसफुली एग्जीक्यूट करती है और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी मेंटेन करती है तो स्टॉक में ग्रोथ पोटेंशियल भी है। तो दोस्तों, ये थी एक छोटी सी डिस्कशन jp power के बारे में। अगर आप सोच रहे हैं इसमें इन्वेस्ट करने का, तो हमेशा अपना रिसर्च जरूर करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नए अपडेट्स और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग।